नमस्कार दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में कोई अच्छा सा हाई क्वालिटी का audio recorder या voice recorder नहीं है तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आज एक voice recorder के बारे में बात करूंगा जिसको आप ऑल्टरनेटली यूज़ कर सकते हो। और ये वाला voice recorder बहुत ही हाई क्वालिटी का है, इसका दो वर्जन है, आप फ्री में भी यूज़ कर सकते हो और प्रो वर्जन मतलब free version and pro version दोनों ही है। दोनों का बहुत सारा फीचर्स है। प्रो वर्जन में तो बहुत सारा फीचर्स मिलता है। जिस रूम पे आप वॉइस रिकॉर्ड करते हो, अगर उस रूम पे बहुत सारा इको होता है या बैकग्राउंड नॉइस है, सारा चीज़ को आप रिमूव कर सकते हो। ये बहुत ही पावरफुल एक voice recorder है। तो दोस्तों सारा चीज़ इस वीडियो में देखेंगे, free version and pro version दोनों को जितना सारा दोनों का फीचर्स है सारा चीज़ हम एक एक करके समझाएंगे।
तो दोस्तों जैसा मैंने कहा था easy voice recorder का दो टाइप होता है, एक आ, होता है आपका फ्री वर्जन और दूसरा होता है प्रो वर्जन। तो दोनों को एक एक करके इंस्टॉल करेंगे और सारा जो फीचर्स है उसको समझेंगे। तो पहले हम लोग जो easy voice recorder इसका नॉर्मल वर्जन है, तो मेरा फ़ोन पे दोनों ही डाउनलोड किया हुआ है और ऑलरेडी इंस्टॉल्ड। तो एक्चुअली दिखता ऐसा है। तो playstore में जाइए और easy voice recorder इसको इंस्टॉल कर लीजिए, तो दिखने में ऐसा आएगा, इसको इंस्टॉल कर सकते हो आप। मेरा इस फ़ोन पे दोनों ही जो वर्जन है दोनों ही यहाँ पे इंस्टॉल है। तो एक को पहले ओपन कर लेते हैं। तो इसका जो फ्री वर्जन है उसको पहले हम ओपन करते हैं। इसको आ, सारा चीज़ एक एक करके देखते रहिए। तो इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है रेड ऑप्शन, जिस माइक्रोफोन का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप प्रेस करके मतलब टच करके आप अपना वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हो। ये हो गया आपका फर्स्ट। सेकंड जो फीचर्स है, मैं यहाँ पे थ्री डॉट ऊपर जो लाइन है यहाँ पे जाने के बाद आपको दिख जाएगा कैंसल इको। अगर इको क्या होता है, अगर आपका रूम पे जहाँ पे आप वॉइस रिकॉर्ड कर रहे हो मतलब साउंड रिकॉर्ड कर रहे हो, उस जगह पे अगर इको होता है साउंड मतलब वॉइस इको होता है, एक बार दो बार सुनाई देता है, तो इसको आप ऑन कर लीजिए इको साउंड। तो इको जो साउंड होगा उसको ये वाला रिकॉर्ड नहीं करेगा। तो नेक्स्ट जो ऑप्शन है, नेक्स्ट ऑप्शन है आपका रिड्यूस नॉइस। मतलब इसका मतलब है कि अगर आप वॉइस रिकॉर्ड कर रहे हो उस टाइम नहीं कोई फ़ैन का आवाज़ है या कुछ इस टाइप का आवाज़ जो पीछे से आ रहा है, इस टाइप का जो आवाज़ है साउंड है, उसको आप रिड्यूस कर सकते हो। इसका रिड्यूस कर सकते हो। ऑन करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन फीचर ऑन हो जाएगा। नेक्स्ट जो ऑप्शन है आपका क्वालिटी लेके, और थर्ड ऑप्शन पे है इसका जो रिकॉर्डिंग क्वालिटी है, यहाँ पे बहुत सारा चीज़ दिया गया है। तो साउंड क्वालिटी यहाँ पे देखिए हाई, मीडियम एंड लो तीनों ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आप हाई क्वालिटी का साउंड आपको चाहिए तो उसमें जो मेमोरी स्पेस है वो भी ज़्यादा चाहिए, तो अकॉर्डिंग टू your choice आप सिलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट आ गया आपका ट्यूनिंग, दूसरा है फाइल्स। फाइल्स कहाँ पे आप सेव करोगे तो उसका भी आप लोकेशन यहाँ पे आ, सेव कर सकते हो। तो दोस्तों ये बहुत ही पावरफुल फ्री है, इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत सस्ता है मतलब आम है, ये बहुत ही स्पेशल है। बहुत सारा प्रोफेशनल जो लोग होते हैं जो यूट्यूब पे काम करते हैं या दूसरा कुछ एडिटिंग पे काम करते हैं, सारा लोग यही यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हम लोग चले जाएंगे इसका जो पेड वर्जन है मतलब प्रो वर्जन है, उस पर हम लोग देखते हैं प्रो वर्जन पे क्या-क्या फीचर्स है पूरा देखेंगे। तो प्रो वर्जन हमने ओपन कर लिया ऑलरेडी, इसका मैं लाइफ टाइम पे कर चुका हूँ, शायद एक डेढ़ दो साल पहले इसको मैंने पे किया था और लाइफ टाइम के लिए परचेस कर लिया था। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फीचर्स और भी ज़्यादा मिलता है। क्या-क्या फीचर्स मिलता है तो देखिए, फर्स्ट जो ऑप्शन रिकॉर्ड ऑप्शन और सेकंड ऑप्शन पे देखिए लिसन, मतलब आप जिस साउंड को एक बार रिकॉर्ड, रिकॉर्ड जो साउंड एक बार हो गया उसको आप लिसन मतलब लाइब्रेरी जैसे यहाँ पे अरेंज होगा, तो आप किसी भी साउंड को आप यहाँ से सुन सकते हो। रिकॉर्ड मतलब आप यहाँ पे रेड बटन प्रेस करोगे तो आपका जो साउंड है ये रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए ऊपर जो थ्री डॉट है वहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारा और भी ज़्यादा फीचर्स आता है। फ्री में तो दो तीन फीचर था, इसमें और भी ज़्यादा फीचर्स आता है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट जो ऑप्शन है बूस्ट वॉल्यूम, मतलब आ, आपका अगर गले का वॉल्यूम कम है तो आप यहाँ से अपना स्केल के हिसाब से आप लोग जो वॉल्यूम है उसको बूस्ट कर सकते हो, मतलब गेन करा सकते हो। आप धीरे बोलोगे फिर भी आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली आपका जो वॉइस है उसको ज़्यादा करके रिकॉर्ड करेगा। तो नेक्स्ट जो फीचर्स है आपका, देखिए यहाँ पे स्किप एक ऑप्शन होता है। यहाँ पे कहने का मतलब है अगर आप बात कर रहे हो और बीच में कहीं रुक गए, मतलब पाँच सेकंड दस सेकंड, तो उस जगह को ऑटोमेटिकली ओमिट कर देगा, मतलब ये निकाल देगा। नॉर्मल का नॉर्मल बात करने का जो स्पेस है उसी जगह पे ये लोग डाल देता है, उसी स्टाइल में आपको फॉर्मेट कर देता है। मतलब आप कभी भी दस सेकंड बाद नहीं किया ना तो उसको ओमिट कर देगा, डिलीट कर देगा उस पोर्शन को। तो इस टाइप से बहुत ही अच्छा अरेंजमेंट करता है। नेक्स्ट थर्ड जो ऑप्शन इको कैंसिल, और यहाँ पे देखिए साइलेंस का काट ऑफ जो डेसिबल है, मतलब यहाँ पे आ, स्केल भी दिया हुआ है, आप आपका हिसाब से आप सेट कर सकते हो, मतलब कितना साइलेंट स्पेस होगा तो उसी जगह पे स्किप करेगा। नेक्स्ट जो थर्ड ऑप्शन है उस पर देखिए इको कैंसिल इको, मतलब आपका रूम पे अगर इको होता है तो मैंने फ्री वर्जन पे भी बोला था कि यही फीचर्स है, तो इसमें भी सेम फीचर्स है। नेक्स्ट जो फोर्थ नंबर चार नंबर पे ऑप्शन है रिड्यूस नॉइस, मतलब आप, आपका रूम पे अगर एक वॉइस नॉर्मल सा नॉइस होगा तो उसको ये वाला ऑन करने से रिड्यूस हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए पाँच नंबर जो ऑप्शन है यहाँ पे रिकॉर्डिंग क्वालिटी, तो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा वेरिएशन मिलता है। साउंड क्वालिटी देखिए यहाँ पे हाई, मीडियम एंड लो तीनों वर्जन में आपको मिल जाता है। नेक्स्ट जो ऑप्शन है ट्यूनिंग, ट्यूनिंग पे आप क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे रिकॉर्डिंग जो फॉर्मेट आपको किस फॉर्मेट में चाहिए, बेस्ट रिकॉर्डिंग क्वालिटी अगर चाहिए तो dot W A V, balanced size मतलब मीडियम साइज का चाहिए तो एम पी थ्री या आ, बहुत सारा है M P four, A C C, A D T S मतलब डॉट ए सी सी, और स्मॉल साइज में चाहिए ए एम आर। तो सारा चीज़ अवेलेबल है, आपको जिस फॉर्मेट में चाहिए आप लोग कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे स्टीरियो साउंड अगर आपको चाहिए तो स्टीरियो आप यहाँ पे ऑन कर सकते हो। Sample rate according to your choice, आपका जो गले के साथ सूटेबल है उस जगह पे आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो। बिट रेट बिट रेट यहाँ पे अवेलेबल है, आप अपना मर्जी से सिलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए नॉइस सप्रेशन ये भी ऑप्शन है। नेक्स्ट इको कैंसलेशन, सारा कुछ यहाँ पे ऑन है, सारा फीचर्स आपको मिल जाता है। और हमको अभी पता नहीं है अभी कितना इसका रेंटल चल रहा है, तो शायद कम ही होगा क्योंकि इसका प्राइस कम ही होता है। तो दोस्तों ये था टोटल डिटेल्स। तो दोस्तों ये था दोनों, मतलब यहाँ पे देखिए फ्री वर्जन और पेड वर्जन दोनों का सारा चीज़, सारा फीचर्स हमने यहाँ पे डिस्कस किया। आप एक बार ट्राई कर लीजिए, जो नॉर्मल फ्री वर्जन है उसको आप ट्राई कर लीजिए। तो दोस्तों ये था free version and paid version दोनों का सारा डिटेल्स। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे इसी तरीके का, इसी टाइप का वीडियोस, टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप एक बार इंस्टॉल करने के बाद आप यूज़ करो एक बार, तो उसके बाद आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा तो ज़रूर इस वीडियो को नीचे कमेंट करके बताइएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.